देखना क्या है, इतने दिनों से सरकार है और सरकार का दावा जो है बड़ा बड़ा है, ऐसी सरकार कभी बनी नहीं। माने प्रधानमंत्री जी भी इस बात का क्लेम करते हैं, हमारे अमित शाह जी भी गृह मंत्री हैं, वो भी क्लेम करते हैं, लेकिन कभी ऐसा नहीं हुआ कि आतंकवादी घटनाएं जो है वो बिल्कुल शून्य हो जाएं। लगातार माने कोई ना कोई घटना की खबर जो है मिलती रहती है। अब देखिए, इसके पहले जो है सत्यपाल मलिक का जो बयान आया, जो पुलवामा केस हुआ था, हमको याद है, अच्छी तरह से याद है कि सारी खबरें जो सत्यपाल मलिक ने बताया है, ये सारी खबरें उस समय के अखबारों में छपी थी। उस समय ही मैंने सवालिया निशान उठाया गया था कि जब माने फोर्स के लोग जो है जहाज मांग रहे हैं, मौसम खराब है, लंबी यात्रा है, सड़कों की स्थिति ठीक नहीं है, दिया जाए, उसको रिजेक्ट किया गया। और ये नियम था कि इस तरह का माने कारकेट जब चलेगा तो उसके आगे आगे उसके आगे एक गाड़ी जाएगी पहले, और जो सेंसिटिव पॉइंट होगा जहां से किसी तरह के खतरे की संभावना दिखाई देती है उसको सील किया जाएगा। और जहां से वो गाड़ी आकर के उस ट्रक में टकराई जिसमें 40 हमारे जवान मारे गए, वहां कोई इंतजाम नहीं था। तो इस सारा सवाल, एक डीएसपी का सवाल उठाया था गया था जिसके गाड़ी में आतंकवादी पकड़े गए थे, उसका क्या हुआ आज तक पता नहीं है। सब लोग जानते हैं ये ऐसे लोगों की, की जमात है भारतीय जनता पार्टी और आरएसएस, जो कुछ भी कर सकते हैं। उनके लिए साधन का कोई मतलब नहीं है। गांधी कहते थे साधन की पवित्रता, उससे इनको कोई मतलब नहीं है। हम जो हासिल करना चाहते हैं उसको हम किसी तरह से हासिल करेंगे। दिखाई दे रहा है। राहुल गांधी के केस में भी यही है। जो वहाँ जज साहब हैं, वो जज साहब लंबे समय तक अमित शाह के मुकदमा के पैरवीकार रहे हैं, 2006 से लेकर 2014 तक, और वहीं जो है मामला चला गया। जो उन्होंने माने अपने उन्होंने जो जजमेंट दिया, फैसला दिया, उसके समर्थन में सुप्रीम कोर्ट का जितना भी उद्धरण दिया जजमेंट का, उसमें कहीं फिट दिखाई नहीं देता है राहुल गांधी के मामले में। लेकिन कह दिया उन लोगों का, माने एक ये जजमेंट आया और दूसरे तरफ देखिएगा कि 2002 का जो दंगा हुआ था उसमें माया कोडनानी जो नरेंद्र मोदी की सरकार में मंत्री थी, बाबू बजरंगी जैसे लोग छोड़ दिए गए। ये स्थिति है इन लोगों का। माने कोई लिहाज जो होता है संवैधानिक मूल्यों का, माने लोकतांत्रिक मूल्यों का, अच्छे बुरे का कोई लिहाज नहीं है। जजमेंट में कुछ है नहीं। हमको लगता है कि मामला ऊपर जाएगा, निश्चित रूप से राहुल गांधी को इस मामले में राहत मिलेगी।